और इस वक्त की बड़ी खबार जमो कश्मीर के डोडा में सुरक्षा बलो ने आतंकियों को घेर लिया है कास्तिगड जंगल के उपरी इलाके में अतंकवादी और सुरक्षा बलो के बीच दो घंटे तक मुठभेड चली है डोडा के जंगलों में तीन आतंकियों के होने की खबर है तीनो आतंकी पहाडी के टॉप पर पहुँच चुके हैं जहाँ पर उन्हें चारों तरफ से घेल लिया गया है अब आतंकियों के भागने की कोई जग़ बाकी नहीं बची है सुरक्षा बल का घेरा पहारी के टॉप पर बढ़ता जा रहा है तो देख सकते हैं दो तस्वीरे आप अतंकियों से जो मुठबेर हुई और उसके बाद अब तीन अतंकिया भी भी छिपे हुए बताए जा रहें लेकिन पूरे तरीके से सुरक्षा बलो ने उन्हें चारों तरफ से घेर लिया है न्यूज 18 की टीम बिल्कुल ग्रोंड जेरो पर हैं मैं आपको दिखाना चाहूंगा कि यह वो स्पार्ट है जो जंगल आप दिख रहे हैं इन पेडूं के बिल्कुल बीच में जब आर्मी यहां पर गाद बनाके बैटी हुई थी और मिल्टन की तरफ से उन पर फायर खुले गए है और बताया जा रहा है कि इस इनकॉंटर में अभी दो जवान जो है वो जखमी हुए जिने हाली में अभी कुछ देर पहले यहां से शिप्ट किया गया है हॉस्पिडल के लिए आप देख सकते हैं कि आर्मी की यहां पर गाड़या है और यहां से आगे किसी को भी जाने की इजाज़त नहीं यह बिल्कुल Ground Zero की विजवल से बताया जा रहा है कि जो फाइरिंग यहां पर हुई है तकरीबन दो बज़े के करीब रात को फाइरिंग हुए है और जो फाइरिंग तकरीबन चार बचकर पचास मिनिट पर दे दूनों तरब से फाइरिंग जो बंद हो गई है और उसके ब में रहते हैं और रात की समय जब हमारी सुरक्षाबल इन एरिया में सर्च ऑपरशन चलाते हैं तो उन पर जो मिल्टेंट की तरफ से एंबुश लगाया जाता है और उन पर बाद में फाइरिंग गी जाती है लेकिन अभी जो अपडेट है वो यही है बिल्कुल Ground Zero की रिप की जो आते हैंगी है वो बच निकलने में कहीं से भी उनका कोई भी रास्ता ना हो और उन्हें जल्द से जल्द डेर किया जाए निउसेटी नेडवर के लिए Ground Zero से कास्टिगर दच बाटा आतिफलोन